मैं पी एन के जमू का स्टूडर्ट हूँ लेक्टरिशन मेरी स्टीम है और हमें आज यह दो प्रैक्टिकल मिले थे एक पैरलर वाइरिंग का और एक सीरिस वाइरिंग का जो मैंने दोनों कम्प्लीट कर लिये हैं और यह मेरे प्रॉपल वर्क कर रहे हैं जो मेरा पैरलर प्रॉपली वर्क कर रहा है इस पैरलर सीरिश में यह होता है कि हमारे वोल्टेज सेम रहाती है और हमारे करण्ट डिवाइड हो जाता है और जैसे हम बात करते हैं आप सीरिस स्वाइरिंग की इसमें मैंने सेम खिया हैं पी पीवी सी फाइब यूस्किया है जूंक्शन रो जय की है और वोल्टेज डिवाइड हो जाते है और हमारे पास जो सबसे जरूरी है वो है कमपीरइशन प्लाय जिसे हम कुछभी काम कर सकते हैं और और ये स्कूर्ड राइवर जिससे हम अपना काम को पूरा नहीं अच्छे आप मेरे को बताएई ये लेपद निकाल रहे हैं जी सर। यह salah trze वह रहा लगा हुआ है । क्या रिखने है, । सर यह उस्रीर वायर है, सर न सर इंट में राइच ही वायर हो जिसे यह न दो न चलते हैं। जैसके सर यह वहां पिर यूज रुज़ हो ते हैं हम करने कुछ गये हैं। सर कहीं वी… Maximum तो तो सादी मन होता है, जैसे हमारा वाamm पर यालिटे के लिगी हो होती है, वोर्मे साल 1 धो!! जो वूरा काम चल रहा हो, तो सार पूरा बंद हो जाएगा में लाट शिर सेयहा है क्योंकि सर यहां पर और सब्सक्स पुआरह, ना जी सेयह सर बाक के वोल्डर रही हैं जी सर एकलाइस है सबकी रेडिंग सेम है सो आट के सारी जी सर गनकोंक्स नहीं क्या है सर इस से हम वो बता सकते हैं जैसे हम लाइट बंद हो कमरे में लाइट ना हो हम इसे लाइट इसे लाइट ना हो दिखा कर के बता देता है कि हम अभी लाइट आ रहे कि बंद है अच्छा जी का जीज़ है? सर एक कमभिनेशन प्लाइट है सर इसका क्या work है? सर, इससे teamwork हो सकते हैं सर, एक तो हम इससे wire cut कर सकते हैं और जो wire का insulation होता है उससे remove कर सकते हैं इससे use क्रीजेश करने करीजें, सर, हमारे पूरी technique होनती है, सर, एक S को आसे पकड़ना चाहिए, इससे एजली खूल भी जाता रुधी हो जाता है इसे अगर हम अग यूस करेंगे सर उससे पहले हमें ये चैक करना चाहिए कि इसके ये जो द्लाक सेंसर पूरी तरा इंसुलेशन है कि नहीं है सर त्लाकम सर थेंके सर